Hlw friends, कैसे हैं आप लोग? आशा है आप सभी अच्छे होंगे। देखिए फ्रेंड्स, अभी जो मुझे आप लोगों को जिस टॉपिक पे डिस्कस करना था, आप लोगों के साथ एनर्जी शेयर करनी थी जिस टॉपिक को लेकर के, वो टॉपिक था कि मतलब आ, कुछ लोगों ने मुझसे पूछा कि innerwork को किस तरीके से किया जाए। ठीक है, innerwork friends क्या होता है, innerwork को लेकर के पहले मैं कुछ चीज़ें आपको क्लियर कर देना चाहती हूँ। फ्रेंड्स, अगर innerwork की बात की जाए तो innerwork कुछ आ, मैंने innerwork को लेकर कुछ वीडियोस भी डाले हैं, कई बार मैंने इस बात का जवाब दिया है कि innerwork वो होता है जो आप अपनी श्रद्धा से कर पाते हैं। ठीक है, innerwork कई लोग ध्यान में बैठते हैं, कुछ एक मंत्र का जाप करते हैं, बहुत देर तक चैंटिंग करते हैं, ठीक है, ओम का जाप करते हैं, ठीक है, शिव तांडव का जा, सुनना पसंद करते हैं, शिव तांडव को सुनते सुनते ध्यान में बैठते हैं, ठीक है, योगावस्था में। और बहुत सारे लोग आ, मंत्र का जाप करते हैं काफ़ी काफ़ी देर तक, ठीक है। और कई बार आ, लोग मंदिर में जब पूजा करते हैं तो उसी वक्त वो जिस भी तरीके से अपने ईस्ट की आराधना कर पाते हैं, जिस भी तरीके से उन्हें ऐसा लगता है कि वो खुद को, अपने मन को और अपने ईस्ट को, दोनों को शांत कर पा रहे हैं, ठीक है, जिस भी तरीके से वो उससे ही अपना innerwork समझते हैं, क्योंकि और वो होता भी है रियल में फ्रेंड्स। innerwork क्या है? जो अपने इनर सेल्फ को सुकून दे, शांति दे, ठीक है, अपने सोल के लिए हो। क्योंकि देखो, दुनिया को खुश करने के लिए हम बहुत कुछ करते हैं लाइफ में, हम ऐसा हर एक काम करते हैं, कभी किसी को खुश करने के लिए, कभी किसी को खुश करने के लिए, कभी किसी की भलाई के लिए, कभी किसी की भलाई के लिए कि उसको बुरा ना लग जाए, हर रिश्ते को बचाने के लिए, हर एक संबंध को बचाने के लिए हम कुछ ना कुछ करते हैं, ठीक है। पर फ्रेंड्स, जो innerwork होता है, ये जो भी आराधना हम अपने ईस्ट की करते हैं, वो संबंध होता है कि हमारा और हमारे ईस्ट के बीच का संबंध, ठीक है, उसको सेव करने के लिए, उसको उस ट्रस्ट से जोड़ने के लिए, ठीक है, उस संबंध को उसी विश्वास और उसी आस्था से जोड़ने के लिए जो हमें और उसे, जो हमारे ईस्ट हैं, उसको जोड़ने का काम करता है, ठीक है। और ये जो innerwork है फ्रेंड्स, हम लोग कहते ही हैं कि आ, केवल ट्विन सोल्स ही innerwork क्यों करते हैं, हमें क्यों करना पड़ता है, बाकी सोल्स तो बाकी लोग तो नहीं करते। तो ये फ्रेंड्स, बाकी लोगों का और आपका संबंध बहुत अलग है, ठीक है। आपकी अवेकनिंग कराई गई, बाकी लोगों की अवेकनिंग नहीं हुई उस तरीके से, वो अवेयर नहीं है उस तरीके से, लेकिन जब उनका समय आएगा तब वो अवेयर होंगे, ठीक है। बहुत सारी सोल्स की अवेकनिंग भी होती है और इस वक्त जो टाइम चल रहा है उस वक्त काफ़ी सारे सोल्स की अवेकनिंग भी हो रही है, जिसका डिस्कशन मैं नेक्स्ट नेक्स्ट जो चैनल मैसेज दूंगी उसमें करने वाली हूँ, ठीक है।
तो फ्रेंड्स ये जो innerwork होता है, innerwork होता है फ्रेंड्स, हर एक सोल को करना चाहिए, क्योंकि ये जो होता है हमारे, हमारी सुकून, हमारी संतुष्टि से जुड़ा हुआ होता है, ठीक है। जो समय हम केवल अपनी सोल के लिए करते हैं, ठीक है, किसी के लिए कुछ नहीं करते उस वक्त में, केवल हम अपने सोल के लिए करते हैं। और हमारे जो ईष्ट हैं वो क्या चाहते हैं, वो ये चाहते हैं कि आप उनके लिए नहीं, आप उनको याद करते वक्त ना, उनको याद नहीं करते, दरअसल आप अपने आप से जुड़ते हैं, ठीक है। आप जान पाते हैं कि आप क्या हैं, आपकी खुशी किस में है, आपको क्या करना पसंद है, आपकी क्रिएटिव साइड क्या है, जिस जो धुंधली पड़ चुकी है कई, अ, गमों की चादर या फिर कई, अ, दुख दर्द की चादरों में, ठीक है, पढ़ करके वो क्या हो चुकी है, धुंधली हो चुकी है, जिसको अब आप देख नहीं पा रहे हैं, अपनी क्रिएटिव साइड, अपनी क्वालिटीज़ को नहीं देख पा रहे हैं, हमारे भीतर क्या अच्छा है, क्या बुरा है, क्या हमारी हॉबीज़ हैं, क्या हमें कमियां हैं जिन पर हमें काम करना है, क्या हमारी अच्छाइयाँ हैं जिनको हमें बढ़ाना है, ये हम नहीं देख पा रहे हैं। तो जो ये जो innerwork होता है, वो ये जो innerwork होता है फ्रेंड्स, ये वही innerwork होता है, ठीक है। इसमें आप मोस्टली लोग क्या करते हैं, इस innerwork को करते वक्त या तो, अ, क्रिएटिव साइड पे काम करना पसंद करते हैं, जैसे बहुत सारे लोगों को पोर्ट्रेट बनाना पसंद होता है, किसी को डांसिंग, किसी को गाना पसंद होता है, गीत गुनगुनाना पसंद होता है, किसी को लिखना पसंद होता है, किसी को, अ, कुछ गीत, कुछ कहानियाँ, ठीक है, उन पर काम करना पसंद होता है। बहुत सारी चीज़ें होती हैं, हर तरीके के यहाँ पे हम देखते हैं कि अलग-अलग तरीके के, अ, लोग, अ, काम करना पसंद करते हैं। वो ट-, वो टाइम में जब वो उस काम से जुड़े हुए होते हैं जो उन्हें पसंद है, उनको उस चीज़ से बहुत ज़्यादा खुशी मिलती है, बहुत ज़्यादा शांति, बहुत ज़्यादा सुकून मिलता है। उनको ऐसा लगता है कि वो ये टाइम उनका है और वो उस टाइम को जी रहे होते हैं, ठीक है। तो इसीलिए कहा जाता है कि अपने क्रिएटिव साइड पे भी वर्क कीजिए। एक्चुअली innerpeace, अ, और innerwork, innerwork क्या होता है, आपकी सोल ग्रोथ के लिए होता है। अगर आप साइलेंटली बैठ के अपने काम को भी इजीली कर रहे हैं, ठीक है, अपने क्रिएटिव साइड पे ध्यान दे रहे हैं और 24 आवर्स में से अगर 1 आवर्स भी अपने लिए इजीली निकाल पा रहे हैं, अपने बारे में सोच पा रहे हैं, ठीक है, अपने सोल लाइफ के बारे में सोच पा रहे हैं, सोल को ग्रोथ कराने के बारे में सोच पा रहे हैं, अपनी कमियों पे फोकस कर पा रहे हैं, उन इश्यूज़ को हील कर पा रहे हैं, इट्स मीन आप अपनी सोल ग्रोथ की तरफ जा रहे हैं, ठीक है। और ऐसे में क्या होता है, ये होता है स्पिरिचुअल पाथ के कुछ लक्षण होते हैं, ठीक है, जो आगे आने के बाद हमको अवेकनिंग या किसी भी थ्रू हमको, अ, जो, अ, हमारे ईश्वर हैं वो हमको जोड़ लेते हैं खुद से, universe हमसे खुद ब खुद कनेक्ट करते हैं ये सारी चीज़ें, ठीक है। तो जो innerwork होता है वो किसी भी तरी-, तरह से हो सकता है फ्रेंड्स, सबका करने का तरीका अलग-अलग हो सकता है। जिस तरीके से फ्रेंड्स, अ, ईश्वर की आराधना को, ठीक है, करने के तरीके लोगों के अलग-अलग होते हैं, वैसे ही innerwork, inner सेल्फ पे काम करने के तरीके सबके अलग हो सकते हैं। अब जैसे मैंने innerwork पे वीडियो बनाया तो वो मेरा अपना तरीका था, ठीक है, कि मुझे सिर्फ शिव तांडव सुनना पसंद है, ठीक है, या कोई मंत्रा को सुनना पसंद है, और मैं अपने innerwork या फिर ध्यान की मुद्रा में मैं वही करना पसंद करती हूँ, ठीक है। सबके अपने अपने तरीके होते हैं। और एक बात बताऊँ, कोई भी रास्ता गलत नहीं होता, ठीक है। ईश्वर तक आपको जाना है और आप जो भी मार्ग अपनाते हैं, जो भी आपको अच्छा लगता है, ठीक है। कई लोगों को पसंद होता है कि वो व्रत करें, ठीक है, संकल्प करें और उसके बाद मंदिर जाना किसी किसी को पसंद होता है। सबके अपने अपने तरीके होते हैं, ठीक है। किसी को आ, मतलब अच्छा लगता है कि अपने इष्ट को याद करना, ठीक है। कई लोगों को बात करना पसंद होता है अपने गॉड से, ठीक है। मुझे भी पसंद है, बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं, ठीक है। तो सबका ध्यान करने का तरीका, सबका innerwork करने का तरीका, सब कुछ अलग-अलग हो सकता है, रास्ते अलग-अलग हो सकते हैं, लेकिन मंजिल एक होती है, ठीक है। केवल अपने ईस्ट, अपने universe को याद करना, ठीक है। तो friends, मैं एक ही बात आप लोगों से कहूँगी कि आप जो भी करें, जो दिल आपका कर रहा है अपने ईस्ट के लिए करने का, आप वैसे करें, ठीक है। साथ ही आप मंत्रा सुन सकते हैं, ठीक है। कोई अगर आपको ऐसा गीत है जो आपको ईश्वर से कनेक्ट कर पाता है, वो आप सुन सकते हैं, ठीक है। किसी मंत्र का जाप कर सकते हैं, ठीक है। शांति से बैठ सकते हैं, सुकून से साइलेंटली अपने आप के बारे में सोच सकते हैं। सिर्फ मुझे कभी-कभी जैसे पसंद था काफ़ी वक्त पहले कि धूप में बैठना मुझे बहुत पसंद था, और मैं धूप में बैठ के अगर आपको कोई चीज़ अगर मैं बताना चाहूँ अपने एक्सपीरियंस, तो मैं एक ही चीज़ कहूँगी, अगर आप जब भी धूप में बैठेंगे, ठीक है, कभी भी धूप में अगर बैठते हैं अकेले, तो आप एक चीज़ महसूस करेंगे, उस वक्त ना आप सिर्फ और सिर्फ अपने जीवन के बारे में सोचेंगे, चाहे अपनी पास्ट लाइफ के बारे में सोचें, चाहे प्रेजेंट लाइफ के बारे में, चाहे फ्यूचर लाइफ के बारे में। ये एक आ, मतलब मैंने ये चीज़ नोट किया है कि धूप में बंदा जब बैठता है, व्यक्ति जब बैठता है, तो वो खुद के बारे में सोच पाता है, क्योंकि जो सूर्य है वो हमारी आत्मा का प्रतीक है। जब हम सूर्य के सूर्य के आसपास होते हैं या उसकी छाया में होते हैं या उसके उसकी धूप के नीचे बैठते हैं, तो हम अपनी आत्मा के बारे में सोच पाते हैं कि हम क्या चाहते हैं रियल में, हमारी खुशी है या नहीं है किसी काम को जो हम करने जा रहे हैं, जो भी डिसीजंस हैं हमारी लाइफ में, ठीक है। तो ये कर पाते हैं। अ, ये मैंने ना बहुत बारीकी से नोट किया है कि कभी भी आप अगर धूप में बैठेंगे तो जो भी आपके मन में विचार आएंगे वो आपके जीवन से जुड़े ही हुए होंगे, किसी भी अन्य व्यक्ति से जुड़े हुए नहीं होंगे, ठीक है। आपको वहाँ आप देख पाएंगे कि आप रियलिटी में आपने जो तक जो अब तक अपने जीवन में किया, आप उससे खुश हैं या ना खुश हैं, ठीक है। और friends, ये जो जर्नी है, ये स्पिरिचुअल पाथ जो है वो आपको यही सिखाने आया है, ठीक है। innerwork का मतलब क्या है? innerwork मीन जो आपको पसंद हो करने का तरीका, ठीक है।
ईश्वर तक जाने का मार्ग, जैसे ईश्वर की संतानें अनेक हैं ना, जैसे हम बहुत सारे लोग हैं अगर अर्थ पे देखा जाए, ऐसे ही अनेकों प्लैनेट्स हैं, ठीक है, जिन पे लोग सर्वाइव कर रहे हैं, लाइफ जी रहे हैं, ठीक है। तो अगर देखा जाए तो सबका तरीका अलग है, जैसे हाथ की पांच उंगलियां सब सबके साइजेस सेम नहीं होते, सबके साइज अलग होते हैं, ठीक है। सबकी हथेलियों की रेखाएं एक नहीं होती, ठीक है, सबके थंब प्रिंट सेम नहीं हो सकते, सबके माथे की लकीरें सेम नहीं हो सकती, ठीक है। तरीके से जो ईश्वर तक जाने का मार्ग है ना, वो भी अनेकों तरीके हो सकते हैं और कोई भी गलत नहीं होता, वो तरीका किसी का भी गलत नहीं होता। इस बात को ध्यान में रखें। बस हाँ, तरीका वही हो जिसमें आपको हार्म ना हो रहा हो, आप अपने आप को कष्ट ना दे रहे हो, ठीक है, आपको कष्ट महसूस ना हो रहा हो उस तरीके को अपनाने में या जो भी चीज़ आप कर रहे हैं वो उस चीज़ से, ठीक है, आपको अंत, आपके अंतर्मन को खुशी मिल रही हो, आपको शांति मिल रही हो, आपको सुकून मिल रहा हो, वो जो भी तरीका होगा ईश्वर की मंजिल पर जाने का, वो बहुत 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 ही ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि आप वो ही तरीका अपनाएं, ठीक है, जिसमें आपको खुशी मिले। बस हाँ, ये है, मंत्रों को जोड़ सकते हैं, ठीक है, अगर आप शांति से बैठे हैं तो मंत्र सुन सकते हैं। सो सोने से पहले सुनना पसंद होता है मुझे, कई बार आ, सोते सोते मुझे मंत्र कान में मतलब सुनते रहना पसंद होता है मुझे, मतलब मेरा अलग तरीका है और मेरे फादर का अलग तरीका है। अगर मैं अपने पापा को देखूँ तो वो उनको लगता है कि मंत्र चैंटिंग करने से बहुत ज़्यादा रिलैक्स फील होता है, ठीक है, लेकिन आ, मैंने देखा है कि मुझे सुनने से ज़्यादा अच्छा लगता है। तो है ना, दोनों का अलग अलग तरीका है, बट हमारी मंजिल जो है वो एक ही है, अपने अपने ईस्ट को प्राप्त करना, ठीक है, अपने ईस्ट से जुड़ना, ये चीज़ होती है, ठीक है। तो फ्रेंड्स, किसी को भी आप गलत नहीं कह सकते, किसी को मूर्ति रख कर पूजा करना पसंद है, किसी को मूर्ति ना रख कर के पूजा करना पसंद है, ठीक है। कोई साकार ईश्वर को मानता है, कोई निराकार ईश्वर को मानता है, लेकिन मानते सिर्फ ईश्वर को है, ठीक है, universe को मानते हैं सिर्फ। तो अपना जो भी innerwork करें या जो भी इनर सेल्फ पर काम करना है, अपने अपने ईस्ट से जोड़ दें, बस इतना कर लें आप, काफ़ी है, कोई गलत नहीं है, कोई सही नहीं है। क्योंकि मैंने देखा कि आ, मेरे पास जो कमेंट्स आए थे वो कुछ इसी तरीके के थे कि मेडिटेशन कैसे किया जाए, ध्यान कैसे किया जाए। तो ध्यान करने के तरीके फ्रेंड्स बहुत अलग अलग होते हैं। आप फ्रेंड्स अगर देखें तो मैंने आपको ध्यान करने के बहुत अलग तरीके भी बताए, मैंने वो भी बताए हैं जब आप पेन में होते हैं, बहुत ज़्यादा पेन फील कर रहे होते हैं, हाईली एनर्जी एक्टिव होती है जब universe की, और वो जब आपसे कनेक्ट कर रही होती है तो आपको प्रॉब्लम्स होती हैं, ठीक है। अगर आपका रूट चक्रा ब्लॉक है, कहीं पे भी किसी भी चक्रा में इशू है, तो आपको ऐसा महसूस होता है कि आपके थ्रोट पे, थ्रोटल चक्रा में पेन हो रहा है या हार्ट में पेन हो रहा है। तो ऐसा जब पेन वगैरह सेक्रल चक्रा में या फिर सोलर प्लेक्सस में जब पेन आपको महसूस होता है थर्ड आई के पास, हेडेक वगैरह होता है तो मीन आपको ये होता है फ्रेंड्स कि वो उस वक्त आपके चक्रा पर काम चल रहा होता है, ठीक है। तो ऐसे में क्या होता है, आपको तकलीफ़ हो रही होती है, आप ज़्यादा देर बैठ नहीं सकते, रेस्ट करने का मन करता है, बहुत ज़्यादा सोने का मन करता है, बहुत ज़्यादा रेस्टलेस फील कर रहे होते हैं, ठीक है। कई बार नींद भी नहीं आ रही होती है और रेस्टलेस भी होते हैं, दोनों ही सिचुएशंस होती हैं। ऐसे में फ्रेंड्स करना क्या होता है, मैंने आपको उसमें भी बता दिया है कि मेडिटेशन कैसे कर सकते हैं आप। आप रिलैक्स मोड में जा कर के जस्ट मंत्र चला लो, ठीक है, कम साउंड में, और एयरफोन यूज़ करते हुए लेट जाओ, बस आइज़ क्लोज करके। नहीं सोना आ रहा है कोई दिक्कत नहीं है, आप उस वक्त शांति से लेट सकते हैं, ठीक है। क्योंकि जब आप वो मंत्र सुनेंगे तो जैसे ही आप रिलैक्स्ड मोड में आएंगे ना, हमारे बॉडी में कुछ ऐसे हार्मोन्स वर्क करते हैं, इस तरीके से कुछ हार्मोन्स रिलीज़ होते हैं कि मतलब हमको ना भीतर से खुद ही हमारे अंदर से रिलैक्सेशन जब फील होने लगता है तो हमारा जो माइंड है वो एकदम सुकून और शांति में पहुंच जाता है। और उस वक्त में क्या होता है, जब हम शांति या सुकून में होते हैं तो एक चीज़ होती है फ्रेंड्स, हमें नींद आती है, हम एकदम रिलैक्स मोड में होते हैं। तो ये जो मंत्रा वगैरह सुनते हैं ना लेट के आराम से, तो ऐसे में फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा रिलैक्सेशन मिलता है और मतलब हमको ऐसा लगता है हम रेस्ट भी कर पा रहे होते हैं और हमको कोई तकलीफ़ भी नहीं हो रही होती। ऐसे करना चाहिए, ठीक है। गॉड ने आपको किसी डोरी में, किसी रस्सी में, किसी रूल में नहीं बांधा हुआ, किसी नियम में नहीं बांधा हुआ। और अगर आप नियमों को फॉलो करते हैं, ठीक है, आपने देखा होगा मैं आपको कोई भी ऐसा नियम नहीं बताती जिसको आप करें और अगर आप ना कर पाएँ तो आपको तकलीफ़ हो बाद में, ठीक है। मैं आपको डायरेक्ट बोलती हूँ कि अपने आप को नियमों से मुक्त रखिए, अपने ईश्वर को नियमों से मुक्त रखिए, ठीक है। क्योंकि ऐसे में क्या होता है फ्रेंड्स, अगर आप कनेक्ट करने की कोशिश भी करते हो अपने ईश से और आप बाई चांस ऐसा नहीं कर पाते हो तो आपको भी भीतर से खेद महसूस नहीं होगा और आपके ईश्वर को भी पता है कि जो बच्चा है वो मेरा आ, वो बच्चा ही है, वो, वो उसी तरीके से, वो नादान है, वो उसी तरीके से काम करता है, उसको जैसे आ, कर पाता है वो अपने तरीके से, ठीक है। वो किसी रूल को नहीं मानता। और ईश्वर के सामने जब भी जाओ, मैं एक ही चीज़ कहती हूँ कि ऐसे बनो जैसे एक नादान बालक होता है अपने माता पिता के सामने और उसको नहीं पता क्या वो सही कर रहा है क्या वो गलत कर रहा है, ठीक है। वो इस सही गलत से कोसों दूर होता है, ठीक है। और वो जो कर पा रहा होता है वो उसमें ही सुकून फॉलो, सुकून फील करता है और खुश होता है कि यस, universe मुझसे जुड़े हुए हैं, मुझे पूरा ट्रस्ट है, वो मेरे साथ हैं और मुझसे अलग नहीं है, मुझसे दूर नहीं है और वो कुछ भी ऐसा नहीं होने देंगे जो मुझे सुखी और मुझे संतुष्टि ना दे, मुझे सुख ना दे, मुझे खुशी ना दे, ठीक है। और जो गलत होगा वो मेरे साथ होने नहीं देंगे, चाहे मैं उसकी कितनी ही तमन्ना क्यों ना करूं, चाहे मैं उसके लिए कितनी ही प्रार्थनाएं क्यों ना करूं, लेकिन अगर मेरे लिए कुछ गलत है कोई डिसीज़न, तो जैसे पेरेंट्स हैं ना, उनको पता होता है उनके बच्चे के लिए क्या सही है क्या गलत है।
तो वो ऐसा कुछ होने नहीं देंगे मेरे साथ कभी भी। उनके होते हुए मेरे साथ कुछ भी गलत नहीं हो सकता है, ठीक है? वो मेरे साथ हैं, इस बिलीव के साथ आगे बढ़ो। ध्यान रखो friends, God bless you, happy रहो। innerwork का सही अर्थ यही होता है फ्रेंड्स कि आपको जो करने से सुकून मिल रहा है, आपकी सोल के लिए आप जो कर रहे हो, सोल ग्रोथ जिससे हो रही है, ठीक है? और उसमें बस अपने आ, कुछ मंत्रास को जोड़ लीजिए, ठीक है? कुछ इस तरीके के आ, भजन हो सकते हैं या कुछ भी ऐसा गीत हो सकता है जिसको सुन के आपको लगता हो कि आप universe से अपने कनेक्ट कर पा रहे हैं, ठीक है? तो इस तरीके के शांति से रिलैक्सेशन मूड में आप ये सुन सकते हैं और अपने आप को टाइम दे सकते हैं। और अगर आपको पसंद है थोड़ा सा भी मतलब आ, खुद के बारे में आ, सोचना समझना, तो मैंने जो एक धूप वाला तरीका बताया कि आप जब भी सन के आ, सन के आसपास बैठेंगे, सूर्य की रोशनी में बैठेंगे खुले में अकेले, तो आप, मैं एक ही चीज़ कहूँगी, आप अपनी सोल ग्रोथ को लेकर के सोचेंगे, ठीक है? अपने सोल को लेकर सोचेंगे कि लाइफ में आप लेके क्या जाएंगे। आपको बस इतना सोचना है कि आप लेके क्या जाना चाहते हैं इस दुनिया से। अच्छाइयाँ, अपने सोल की ग्रोथ, सोल पर्पस कंप्लीट करके अपनी लाइफ को आगे बढ़ा के हैप्पीनेस के साथ आगे जाना चाहते हैं, या जो अब तक चल रहा था पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर जो आपके सामने आ ही जाना है, ठीक है? जब आप सूर्य की रोशनी में बैठेंगे, सूर्य के प्रकाश में बैठेंगे, तो आपको उस वक्त महसूस होएगा कि आपने क्या क्या किया, क्या क्या मिला आपको और आप आगे क्या क्या कर रहे हैं आप, ठीक है? तो वो चीज़ें आपके सामने आ ही जाएंगी। तो सूर्य जो है वो आत्मा का प्रतीक होता है, ठीक है? तो सूर्य हमारे आत्मा को डिफाइन करते हैं। अपनी सोल ग्रोथ पर काम कीजिए और मत सोचिए कि आप क्या सही कर रहे हैं क्या गलत कर रहे हैं। सबके innerwork करने के तरीके अलग-अलग हो सकते हैं, लेकिन मंजिल एक होती है, ईश्वर और सिर्फ और सिर्फ ईश्वर। जैसे ईश्वर के अनेकों रूप हैं, लेकिन ईश्वर एक ही है, ठीक है? कहीं पर भी आप किसी भी रूप में देख सकते हैं। जब धीरे-धीरे आप अपनी सोल ग्रोथ की तरफ बढ़ेंगे तो एक चीज़ आप देखेंगे कि आप आम व्यक्तियों के भीतर भी ईश्वर को देख पाएंगे, उसी भाव से उनके साथ बिहेवियर कर पाएंगे, उनके साथ अच्छा बुरा जो भी आप करेंगे आपको ऐसा महसूस होगा जैसे आप अपने ईश्वर के साथ कर रहे हैं, ठीक है? तो आप चाह कर भी गलत नहीं कर पाएंगे, ठीक है? बस, क्योंकि हम जो है अपने ईस्ट के ही अंश हैं, ठीक है? और जो उस अपने ईस्ट को मानता है वो कहीं ना कहीं थोड़े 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 टाइम बाद उन्हीं की रंगत में रंगने लग जाता है, ठीक है। उसे वही चीज़ें पसंद आती हैं जो उनके ईस्ट को पसंद है, ठीक है। ये चीज़ें होती हैं फ्रेंड्स। मुझे लगता है आप लोगों को मैं इस टॉपिक को अच्छे से क्लियर कर चुकी हूँ, ठीक है। innerwork क्या होता है और innerwork क्यों करना चाहिए। अब मेरी वीडियोस को देख के आप लोग ये कह सकते हैं कि मैं आम लोगों की तरह बात कर रही हूँ, आम लोगों की तरह समझा रही हूँ, ठीक है। कोई divinefeminine जैसी कोई चीज़ नहीं है, या ये ऐसे वीडियोस वैसे वीडियोस, मैंने बहुत सारे कमेंट्स पढ़े हैं इस तरीके के। देखिए फ्रेंड्स, मेरा ये होता है कि मैं जितना ज़्यादा सरल तरीके से, जितना सहज तरीके से आपको समझा सकती हूँ, मैं उसी तरीके से समझाऊंगी और उसी भाषा में समझाऊंगी। मेरे लिए उस वक्त ये ज़रूरी नहीं होता कि मैं किस तरीके से आपको समझा रही हूँ, वीडियोस किस तरीके से मुझे बनानी चाहिए, किस तरीके से नहीं बनानी चाहिए, इतना ज़्यादा मैं सोच के नहीं समझाती। मैं ऐसे ही समझाती हूँ जैसे मैंने खुद समझा है। तो मैं आप लोगों को ऐसे ही समझाती हूँ जैसे मैंने खुद समझा है अपने ईश्वर को। और ठीक है, उस सब चीज़ ईश्वर को पाने के लिए ना अपनी आत्मा को फॉलो करो, ठीक है। आपको जो चीज़ सुकून दे रही है उस तरीके से सुकून लो, ठीक है। अब मैंने आपको वो तरीका भी बता दिया है कि आप रेस्ट मोड में भी किस तरीके से अपने ईश्वर से जुड़ सकते हैं, ठीक है। आप ये ना सोचें कि आप मेडिटेशन नहीं कर पा रहे, आप बॉडी पेन में या जो भी है, आप उनसे जुड़े हुए हैं, उनसे कनेक्ट हैं दिल से, ठीक है। और ये चीज़ ज़रूरी है कि आप मंत्र सुन रहे हैं या जो भी कर रहे हैं तो वो आपके ईश्वर की आराधना में ही आप लगे हुए हैं, उन्हीं की आराधना में आप लीन हैं, ठीक है। ये मान करके चलिए, वो आपके साथ है। खुश रहिए, हैप्पी रहिए, खूब खाइए, खूब पिए, ध्यान रखें अपना, मुस्कुराते रहें।